हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी फ्रेंड्स का आपके अपने पसंदीदा YouTube channel dear sir English में। और आज की जो स्टोरी है अ ग्लास ऑफ मिल्क। तो देखिएगा एक ग्लास की कीमत क्या हो सकती है और किस तरीके से आपको इस स्टोरी में देखने को मिलेगा। इतनी ज़्यादा शानदार स्टोरी है कि आप निश्चित तौर पर एट लास्ट का जो सीन होगा वो कहीं ना कहीं आपको रुला देगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग स्टोरी को, और इसी के साथ साथ बहुत सारे वर्ड मीनिंग और भी कुछ शानदार चीज़ें आप लोग इसमें देखेंगे। तो चलिए देखते हैं, वर्ड बाय वर्ड आप लोगों तक ही पूरा पहुंचा देते हैं न्यूज़ इस पूरी ही सीरीज़ को। यस, वंस, तो फटाफट चलेंगे। देखिएगा वंस मीन्स एक बार की बात है, है ना। देयर, इसका थोड़ा सा कलर कर देते हैं चेंज। यस, वंस मीन्स एक बार की बात है। There was a poor boy, एक बहुत ही गरीब लड़का था, who made a living by selling various objects. तो देखिएगा एक लड़का था हु मेड, जो कि बनाता था अपनी लिविंग, अपनी जीविका को चलाता था, बाय सेलिंग, बेच करके, वेरियस मीन्स अलग अलग प्रकार के ऑब्जेक्ट्स मीन्स चीज़ों को बेच करके वो अपने जीवन को चलाता था। फ्रॉम डोर टू डोर, मतलब दरवाजे दरवाजे जा करके वो चीज़ों को बेचता था, उसके बाद उसका जीवन चलता था। दिस वाज द वे, ये तरीका था, ये रास्ता था, ही अर्न मनी, जिससे वो पैसा कमाता था, to pay for his school, जो कि अपने स्कूल की जो फीस वगैरह थी उसको पे कर पाता था। वन डे, तभी एक दिन की बात है, एज ही वाज वॉकिंग, जब वो टहल रहा था, वॉकिंग कर रहा था, तो देखिएगा पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है, वाज वर्ब के साथ में वर्ब में आईएनजी फॉर्म लगा हुआ है। फ्रॉम हाउस टू हाउस, एक घर से दूसरे घर में जाता था, एज यूजुअल, हमेशा की तरह। ही फेल्ट, उसको महसूस हुआ वेरी हंग्री, उसको बहुत ही भूख लगी, हल्की सी है ना, तेजी से भूख लगी, एंड वीक, और बहुत कमजोरी भी लगी। ही फेल्ट, उसको महसूस हुआ that he could not walk, he couldn't walk, कि वो आगे चल नहीं सकता था। इवन ए फ्यू स्टेप्स, यहाँ तक कि कुछ कदम, कुछ कदम भी वो नहीं चल पा रहा था। उसको ऐसा फील हुआ, उसको ऐसा महसूस हुआ कि पता नहीं क्या उसको हो गया है कि वो बिल्कुल चल नहीं पा रहा है। ही डिसाइडेड, तो उसने निर्णय लिया, वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, टू आस्क, तो उसने कहा कि चलो पूछते हैं चल करके, फॉर फूड, भोजन के लिए, एट अ हाउस, किसी एक घर में। ही नॉक्ड, तभी उसने दरवाज़ा खटकाया, ऑन द डोर, दरवाजे पर, एंड वाज स्टन्ड, और वो एकदम सुन रह गया, टू सी, देख करके, अ ब्यूटीफुल यंग गर्ल, एक बहुत ही सुंदर युवा लड़की ने, ओपन मीन्स खोला, द डोर, दरवाजे को खोला।
विद मच हेजिटेशन, बहुत ज़्यादा हेजिटेशन करते हुए, शर्माते हुए, ही आस्क, उसने पूछा, बोला, the girl for a glass of water, उसने कहा कि मुझे एक ग्लास पानी दे दो। द यंग गर्ल अंडरस्टूड, जो यंग गर्ल थी, लड़की जो थी, वो अंडरस्टूड मीन समझ गई, हिज कंडीशन, वो उसकी कंडीशन को समझ गई, जान गई। And offered him a huge glass of milk, उसने एक बड़ा सा, ह्यूज मीन्स विशाल, बड़ा सा ग्लास जो था ऑफ मिल्क, तो दूध से भरा हुआ एक बड़ा सा ग्लास लेकर के आ गई उसको देने के लिए, क्योंकि वो समझ गई कि काफ़ी भूखा लग रहा है ना, पहले से ही लग जाता है ना। विद एन एस्टोनिस्ड, एकदम आश्चर्यचकित वो हो गया, एस्टोनिस्ड हो गया लोग। The boy drank the milk very slowly, उसने धीरे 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 जो है दूध को पिया। उसके बाद में उसने पूछा उस लड़के ने, how much do I owe you for this milk, तो मुझे इस मिल्क के कितने पैसे देने पड़ेंगे, कितनी जो है उधारी कहीं ना कहीं हो चुकी है। आस्क हर, उस लड़के से पूछा कि भाई मुझे कितना देना पड़ेगा इसका। द गर्ल रिप्लाइड, उस लड़की ने उत्तर दिया, तो देखिएगा क्या उत्तर दिया, I do not want any money for this, मुझे इसके लिए कोई पैसा नहीं चाहिए, है ना, मुझे नहीं चाहिए। The boy thank the girl, उस लड़के ने उस लड़की को धन्यवाद दिया, from the bottom of his heart. Bottom is क्या होता है, गहराई से, बॉटम ऐसे तली भी होती है, गहराई भी होती है ना, अपने दिल की गहराई से, of his heart and left the palace, उस प्लेस को, पैलेस नहीं है, प्लेस को वहाँ से छोड़ दिया। ईयर्स पास्ड, ईयर्स में सालें जो थी पास्ड होती नहीं, गुजरती गई भाई, एक के बाद में एक साल गुजरती गई। The young girl grew up, तो यंग गर्ल जो थी वो थोड़ा और बड़ी हुई। इन हर यूथ, और उसके उस जवानी में, अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से, सी फेल इल, दुर्भाग्य ये रहा कि वो बीमार पड़ गई, एंड वाज डायग्नोज्ड, और उसको डायग्नोज कराया गया, डायग्नोज्ड मतलब ऑपरेट कराया गया, with the rarest kind of nervous disorder, उसकी जो नर्वस थी, जो नाड़ी तंत्र था, उसमें डिसऑर्डर हो गया, प्रॉब्लम हो गई। मैनी एक्सपीरियंस्ड, बहुत ही अनुभवी कई एक डॉक्टर्स जो थे वर बैफल्ड, बैफल्ड मीन्स क्या होते हैं, एकदम चकरा गए। एट हर कंडीशन, उसकी स्थिति को देख करके बड़े-बड़े डॉक्टर भी एकदम परेशान हो गए, बैफल्ड हो गए। एंड शी वाज एडमिटेड, उसके बाद में उसको एडमिट कर दिया गया, भर्ती करा दिया गया। इन द सिटी हॉस्पिटल, जो शहर का ही एक हॉस्पिटल था उसमें उसको भर्ती कराया गया। With the most advance facilities, जो कि सबसे मोस्ट एडवांस फैसिलिटीज़ वाला एक हॉस्पिटल था, तो उसमें इसको भर्ती कराया गया।
डॉक्टर केविन, तो देखिएगा ये एक मैन डॉक्टर थे, रिनाउंड, बहुत ही प्रसिद्ध थे, न्यूरो स्पेशलिस्ट, बहुत ही अच्छे एक डॉक्टर थे, सुप्रसिद्ध डॉक्टर थे, न्यूरो सर्जन थे। बाज कॉल्ड इन, तो उनको बुलवाया गया डॉक्टर केविन को बाई द हॉस्पिटल, तो उस हॉस्पिटल के द्वारा उन डॉक्टर को बुलाया गया टू एग्जामिन, परीक्षण के लिए हर उस लड़की का देखभाल करने के लिए। Even with his extraordinary expertise, यहाँ तक कि उनकी असाधारण एक्सपर्टाइज के बावजूद भी, विशेषज्ञता के बावजूद भी, डॉक्टर केविन फाउंड, तो डॉक्टर केविन ने भी पाया द गर्ल्स इलनेस, जो लड़की की बीमारी जो थी वेरी हार्ड, बहुत कठिन थी टू क्योर, इसका इलाज कर पाना बहुत मुश्किल था। हाउएवर, हालांकि, with perseverance and hard work, तो काफ़ी लंबे समय कठिन परिश्रम करने के बाद में दैट लास्टेड मंथ्स, तो उसका जो इलाज जो था वो कई एक लास्टेड मीन्स चलता रहा, मंथ्स मीन्स महीनों तक। ही वाज फाइनली, और वो अंत में जो डॉक्टर जो थे able to get the disease under control, उन्होंने उस बीमारी को अंडर कंट्रोल कर लिया with careful medicine, medication and monitoring, लगातार देखभाल की है ना, मॉनिटरिंग किया, मेडिसिन भी अच्छी दिलाई, तो उसकी कंडीशन थोड़ा ठीक हो गई। The girl was completely cured, जब लड़की जो थी कम्प्लीटली मीन्स पूर्ण रूप से क्योर्ड हो गई, मीन्स हष्ट-पुष्ट हो गई, बिल्कुल ठीक हो गई। इन द एंड, अंत में जब वो बिल्कुल ठीक हो गई, एवरी वन प्रेज्ड, सभी ने प्रशंसा की, द डॉक्टर, तो डॉक्टर की सभी ने प्रशंसा की। बट द गर्ल, लेकिन जो लड़की जो थी वाज क्वाइट वरीड, काफ़ी चिंतित थी, परेशान थी about how much hospital bill would come to. वो इसलिए परेशान थी कि पता नहीं कितना बड़ा बिल आएगा इस हॉस्पिटल का। हर फैमिली, क्योंकि इसका जो परिवार जो था had just a little money kept away in the bank, क्योंकि उनके परिवार के पास में उस लड़की के घर में या फिर परिवार में बहुत ज़्यादा पैसे बचे नहीं थे बैंक के अंदर। विच वाज, विच में जो कि was no means enough to pay for such a long treatment, क्योंकि जो कि पर्याप्त नहीं हो सकते थे जो उसके पास पैसे थे इतने लंबे ट्रीटमेंट के लिए। इन दैट रेप्यूटेड हॉस्पिटल, इतने ज़्यादा रेप्यूटेड, बहुत ज़्यादा सुप्रसिद्ध हॉस्पिटल के लिए इतने पैसे उसके पास जो भी थे वो, आ, काफ़ी नहीं थे। अब देखिएगा, the girl was given the hospital bill finally, अंत में उस लड़की को हॉस्पिटल का बिल दिया गया विद ट्रेम्बलिंग, और बहुत ज़्यादा कांपते हुए हैंड्स में हाथों से। तो देखिएगा उसके हाथ कांप रहे थे कि पता नहीं कितने लाख का बिल आएगा। सी ओपनड, उसने खोला, इट, उस जैसे इस बिल को खोला, सी वाज स्टंड, एकदम वो एकदम स्टंट रह गई है ना, हक्के बक्के आश्चर्यचकित हो जाना है ना, सन रह जाना। टू सी मीन्स देख करके दैट द बिल, जो बिल जो था हैड बीन क्रॉस्ड, उसमें एकदम क्रॉस लगा दिया गया था, आउट क्रॉस आउट कर दिया गया था, काट दिया गया था, एंड कैंसल्ड, और उसको पूर्ण रूप से कैंसिल कर दिया गया था।
And there was a note और उसी के अंदर एक नोट भी छोटा सा पर्ची रखी हुई थी अंडरनीथ उसी के नीचे साइंड बाय डॉक्टर केविन उसी में डॉक्टर केविन के साइन थे और क्या कहा कि बिल पेड तो बिल जो है वो पेड कर दिया गया था, भुगतान उसका कर दिया गया था। ईयर्स एगो कई एक साल पहले with a glass of milk तो जो भुगतान है वो पहले ही कर दिया गया था। ये डॉक्टर केविन ने बताया कि कई एक साल पहले जिस तरीके से तुमने मुझे मिल्क दिया था, एक गिलास जो दूध पिलाया था, उसी का जो एक, कई एक साल पहले तुमने इसका जो बिल था वो कहीं ना कहीं भुगतान कर दिया था। अब देखिए हमें इससे शिक्षा क्या मिलती है। One good turn begets another. तो देखिए एक नई, एक अच्छी जो टर्न होता है, कहीं ना कहीं एक जो मोड़ होता है है ना, बाई गेट्स बिगेट्स होता है, वो कहीं ना कहीं दे देता है, शुरुआत कर देता है अनदर। तो देखिएगा जब भी आप किसी के साथ अच्छा करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके साथ भी अच्छा ही होगा। जिस तरीके से उस लड़की ने निस्वार्थ भाव से उस लड़के की हेल्प की थी, मदद की थी, और आगे चलकर वही लड़का जब डॉक्टर केविन बना, है ना, तो वो की न्यूरो सर्जन था, तो उसने उसका ट्रीटमेंट किया। तो अगर उसने इस तरीके के विचार पहले नहीं दिए होते तो निश्चित तौर पर लड़की भी मर जाती और उसकी भी हालत ज़्यादा ख़राब होती चली जाती। तो ये तो थी आज की स्टोरी। आई होप दैट आप लोगों के लिए शानदार लगी होगी। तो फिर मिलते हैं एक नई कहानी में, तब तक के लिए गुड बाय।